हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे एक बेहतरीन प्लान के बारे में। आपने कई बार नाम सुना होगा इस प्लान के बारे में, लेकिन आपको पूरी जानकारी नहीं होगी। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसा फंड जो कि एक अच्छा रिटर्न देते हुए भी रिस्क के मामले में भी बाकी फंड से थोड़ा डाउन है, यानी रिस्क कम है, रिटर्न ज़्यादा है और इन्वेस्ट करना भी बहुत ही आसान, बहुत ही मिनिमम अमाउंट से आप इन्वेस्ट करके अच्छा रिटर्न ग्रो पा सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी आपको मिलती रहे। ये जो फंड है ये है बड़ौदा, जो बैंक ऑफ बड़ौदा है उसका ही म्यूचुअल फंड है, उसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। कौन सा फंड है ये भी आपको आगे चल के पता चलेगा, कैसे इन्वेस्ट करना, सारी चीजें। तो इस फंड की सबसे पहले बात कर लेते हैं। जैसे कि नए वैल्यू की बात करें तीन सौ चौदह रुपये चल रहा है, फोर स्टार रेटिंग है, यानी पाँच में से चार स्टार इसको मिले हुए हैं और पाँच सौ रुपये मिनिमम अमाउंट है जो कि आप जमा कर सकते हैं इसमें। इसके बाद फंड साइज की बात करें दो हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ रुपए अभी तक इसमें जमा हो चुके हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये ऑफिशियल डेटा है, किस डेट, पच्चीस अक्टूबर के तारीख को ये डेटा दिखाया गया है। अब चलिए इस ये जो आप पैसे इसमें इन्वेस्ट करेंगे ये किस किस जगह इन्वेस्ट करके आपको रिटर्न देगा, तो वो जो टॉप फाइव कंपनियां जिनमें ये इन्वेस्ट करती है वो है ICICI bank limited, HDFC bank limited, Reliance industry, Jyoti CNC automation और जोमेटो लिमिटेड। ये पांच ऐसी कंपनियां हैं जिनमें ये सबसे ज्यादा इन्वेस्ट करती है, जिसका कि परसेंटेज वैल्यू भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब आपको नाम बता दें इस फंड का, ये है बड़ौदा का BNP Paribas multi cap fund. Multi cap मतलब इसमें हर टाइप के फंड इंक्लूड है। लार्ज कैप भी देखने को मिलेगा, जैसे कि रिलायंस टाइप की कंपनी आपने देख ली। जो स्टार्टअप कंपनी है यानी कि अभी अभी जस्ट शेयर मार्केट में जुड़ी है, छोटी कंपनियां, स्मॉल कैप जिसको बोलते हैं, वो भी इसमें इंक्लूड है। इसके बाद जो मिड कैप कंपनियां हैं जो ना बहुत बड़ी है, रिलायंस, अडानी, इन सब टाइप की कंपनियों के, वैसी कंपनियां भी इसमें इंक्लूड है। तो अब देखिए इसमें इन्वेस्ट करने के लिए अगर आप एसआईपी करते हैं यानी मंथली इन्वेस्ट करते हैं तो पाँच सौ रुपये से आप कर सकते हैं पर मंथ। अगर आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करके छोड़ना चाहते हैं तो मिनिमम पाँच हज़ार आपको जमा करना पड़ेगा। फिर अगर उसमें और इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम एक हज़ार कर सकते हैं। इसके बाद अब हम लोग चलते हैं कैलकुलेशन पे। कैलकुलेशन की बात करें तो इसका जो रिटर्न है ये एवरेज रिटर्न लगभग सत्रह परसेंट का दे रहा है, इसीलिए हम लोग सत्रह परसेंट पे ही कैलकुलेट करेंगे। अब आपको बता दें सत्रह परसेंट पे कैलकुलेट अगर करेंगे तो कितना रुपये आपको मंथली जमा करना है। मात्र आठ सौ नब्बे रुपये आपको जमा करना है पर मंथ। उस बेसिस पे अगर पाँच साल रेगुलर ये चीज आप कर लेते हैं तो आप तिरपन हजार चार सौ रुपये जमा करेंगे और आपको रिटर्न कितना मिलेगा, इकतीस हजार सड़सठ रुपीज का। टोटल वैल्यू जो है वो चौरासी हजार चार सौ सड़सठ रुपीज का बनेगा। अब यही चीज अगर आप दस सालों तक कर लेते हैं तो एक लाख छह हजार आठ सौ रुपये जमा होगा, एक लाख चौहत्तर हजार रिटर्न मिलेगा। टोटल वैल्यू आपकी जो होगी वो दो लाख अस्सी हजार की बनेगी। पंद्रह साल में एक लाख साठ हजार दो सौ का आपका इन्वेस्टमेंट, पांच लाख सतहत्तर हजार छह सौ एक का रिटर्न, टोटल वैल्यू सात लाख सैंतीस हजार आठ सौ एक रुपये। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, बीस सालों में दो लाख तेरह हजार साठ छह सौ रुपये का आपका इन्वेस्टमेंट होगा, पंद्रह लाख छियासी हजार आपको रिटर्न मिलेगा, टोटल वैल्यू लगभग अठारह लाख की बनेगी। पच्चीस साल में ये पैसा जो है दो लाख सड़सठ हजार आपसे इन्वेस्ट करवाएगा, चालीस लाख रुपए आपको रिटर्न मिलेंगे, टोटल वैल्यू बयालीस लाख तियालीस लाख के बीच की रहेगी। और अगर आप तीस साल रुक जाते हैं तो तीन लाख बीस हजार का इन्वेस्टमेंट होगा, छियानवे लाख आपको रिटर्न मिलेगा, टोटल वैल्यू एक करोड़ की बनेगी। ये तब पॉसिबल है जब आप हर महीने आठ सौ नब्बे या उससे ज्यादा जमा करते हैं और आपको हर साल का जो रिटर्न है वो सत्रह परसेंट या उससे ज्यादा मिलेगा, तो एक करोड़ तक आप पहुंच सकते हैं तीस सालों में। अब क्या ये गारंटेड है कि इतना रिटर्न मिलेगा? जी नहीं। म्यूचुअल फंड और शेयर मार्केट कभी भी गारंटेड रिटर्न नहीं देता। ये टर्म्स एंड कंडीशन में साफ-साफ लिखा रहता है कि ये मार्केट पे डिपेंडेंसी रखती है। मार्केट अगर डाउन होगा तो आपके फंड की वैल्यू भी डाउन होगी, मार्केट अगर अप होगा, अच्छा ग्रो करेगा तो आपके पैसे भी अच्छे अमाउंट में बढ़ेंगे। तो ये चीज हमेशा ध्यान में रखें और उसके अकॉर्डिंग ही अपना जो भी आपका इन्वेस्टमेंट है वो प्लान करें। ऐसे नहीं कि बस वीडियो देखा और जाके अपने सारी जमा पूंजी लगा दी, बिल्कुल नहीं। इन्वेस्ट करने से पहले सारी चीजों को समझ लें, उसके बाद ही इन्वेस्ट करें। नहीं आपको अच्छे से समझ आता है तो आप किसी फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले लें, उसके बाद ही इन्वेस्ट करें। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने जो ये आपका चैनल है इसको सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।